अस्सलाम वालेकुम, Khan's Academy में आपका welcome है। Bridge course की सीरीज शुरू है। आज हम इकतालीसवें दिन की जो है एक्टिविटी करने वाले हैं, जिसमें हम मुहद्ददी इल्म हिंदसा के बारे में पढ़ रहे हैं। तो आज खुतूत की मसावातें हम देखने वाले हैं। यक मुतगय्यरी खती मसावतों की तरसीम किस तरह से बनाई जाती है, आज ये वीडियो देखने के बाद आप जो है कर सकेंगे। अहम नुकात समझ लीजिए। एक्स महवर के मुतवाज़ी ख़त की जो मसावत होगी वो y is equal to A, यानी y की सूरत में रहेगी, y is equal to की सूरत में रहेगी वो। तो यहाँ पर a जो लिया गया है वो कोई भी नंबर हो सकता है, हकीकी अदद हो सकता है। A belongs to R जो आपको इस वक्त लिखा दिखाई दे रहा है, है ना। R मतलब रियल नंबर यानी हकीकी अदद। और y महवर के जो मुतवाज़ी ख़त की जो मसावत होगी वो x is equal to करके रहेगी, x is equal to, y महवर की मतलब x is equal to करके रहेगी, है ना। यहाँ भी जो b लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है, b letter, ये भी हकीकी अदद यानी गिनती का कोई नंबर होगा। तो आपको जो मेन चीज़ याद रखना बेहद ज़्यादा ज़रूरी है वो ये कि x महवर की मसावात y equal to zero होती है, जो इस वक्त आप देख रहे हैं, है ना, जो इस वक्त आप देख रहे हैं ये y is equal to zero, ये x महवर की मसावत। और y महवर की जो मसावत होगी वो x is equal to zero होगी, क्योंकि दोनों महवर एक दूसरे को कहाँ कता करते हैं, मुब्दे पे। मुब्दे का मुअद्दिद क्या होता है, जीरो होता है, है ना, जीरो कॉमा जीरो होता है। इस तरह से वो जीरो कॉमा जीरो जो होता है ना, वो x का, ये x का नंबर होता है और ये y का नंबर होता है, है ना। तो ये आपका जानना बेहद ज़रूरी है। समझ में आई बात? चलिए आगे बढ़ते हैं। अहम नुकात देखने के बाद आपको पहला जो है मश्क दे दी गई है यहाँ पर हल करने के लिए, है ना। चलिए हम यहाँ पर से बारीक नोजल वाली पेन ले लेते हैं। देखिए सवाल नंबर एक, सही मुतबादिल चुनना है। वाई महवर के मुतवाजी और वाई महवर के बाएं जानिब, बाएं जानिब मतलब उल्टे हाथ की तरफ, तीन इकाई फासले पर वाक़ जो खत की जेल में से कौन सी मसावत होगी, ए, बी, सी या डी। तो आपको उसके लिए पहले अददी मुअद्ददी निज़ाम इस तरह से बना लेना पड़ेगा जैसे हमने बनाया है। तो वाई महवर के मुतवाजी बोला है और बाएं जानिब बोला है, तो बायां जानिब ये होता है, ये बायां ये दायां, है ना, बी फॉर बायां डी फॉर दायां, है ना। तो यहाँ पर वाई महवर के मुतवाजी तीन इकाई फासले पर, तो तीन इकाई फासले पर मतलब इस तरह से ये ये मसावत है, है ना। मान लीजिए ये खत एल की मसावत है ये, तो क्या दिया हुआ है उसमें से क्या रहेगा, x is equal to minus तीन रहेगा, क्योंकि ये x महवर को काट रही है और कौन से पॉइंट पे काट रही है, मतलब कौन से पॉइंट पे कता कर रही है, माइनस तीन पर। तो यहां पर x बराबर माइनस तीन यानी ऑप्शन डी जो है आपका सही जवाब होगा।
अब बारी आती है पॉइंट नंबर दो की। यहां पर बोला गया है चार कौमा तीन, माइनस पांच कौमा तीन और सात कौमा तीन। यहां से पढ़िए या यहां से पढ़िए, एक ही बात है। इन तमाम तीनों नुकात को जो है इससे गुजरने वाले खत की मसावात, खत की मसावात कौन सी है, ए बी सी डी में से कौन सी है। तो पहले तो ये नुकात को हमको मुर्तसिम करना पड़ेगा। तो पहला क्या है सात कौमा तीन है ना, तो हम क्या करेंगे सबसे पहले सात कौमा तीन ले लेंगे। सात कौमा तीन यानी यहाँ पर ये यहाँ सात कौमा तीन पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट है हमको है माइनस पाँच कौमा तीन है, तो एक्स पे माइनस पाँच और वाई पे प्लस तीन यानी इधर है ना, ये ले लिए। और दूसरा पॉइंट क्या है चार कौमा तीन, तो चार कौमा तीन ले लेंगे, एक्स पे चार वाई पे तीन यानी यहाँ। तो देखो इन नुकात को अगर इस तरह से मिलाते हैं स्केल की मदद से, है ना, स्केल पट्टी की मदद से अगर हम मिलाते हैं, देखो स्केल ले लिया हमने, है ना, इस तरह से अगर मिला लेते हैं इसको, ये पॉइंट को, तो ये जो लाइन है, ये लाइन है बच्चों ज़रा गौर से देखिए, जो लाइन है एक्स महवर के मुतवाजी है, है ना, एक्स महवर के मुतवाजी है। तो ये एक्स महवर के मुतवाजी जो मसावत होती है वो वाई इक्वल टू में होती है। तो वाई महवर को ये काट रही है, कौन से नंबर पर काट रही है, नंबर तीन पर, तो y is equal to three ये इसकी मसावत होगी। तो y is equal to three कहाँ है, ऑप्शन सी हमारी यहाँ पर ऑप्शन है। तो समझ में आ गया किस तरह से करना है। चलिए अब सवाल नंबर दो देखते हैं। अमली काम करना है, ज़ेल की मसावतों की तरसीम किस महवर के मुतवाजी ये बताना है। इधर ही ये हल हो जाएगा, यहीं पर हल हो जाएगा। जो मसावत एक्स महवर के मुतवाजी होती है वह वाई इक्वल टू होती है। तो यहाँ पर देखो y is equal to लिखा हुआ है, यानी एक्स महवर के मुतवाजी है। बस महवर लिखना है, किस महवर के मुतवाजी, सिर्फ महवर लिखना है यहाँ पर, X Y X Y X Y ये करना है बस। जो एक्स इज इक्वल टू है वो वाई महवर के मुतवाजी है, और जो वाई इज इक्वल टू है वो एक्स महवर के मुतवाजी है, बस इतना याद रखना है। देखो यहाँ पर भी जीरो को तो कुछ मायने का नहीं है, तो two x is equal to six यानी x is equal to six upon two यानी दो एक दो तीन छः, तो एक्स बराबर तीन आएगा। तो एक्स बराबर तीन मतलब वाई महवर के मुतवाजी है, तो ये भी वाई महवर आएगा। अब ये y is equal to five है यानी एक्स महवर के मुतवाजी है, तो यहाँ पर एक्स महवर लिखेंगे, है ना। तो आपको अगर देखना है बना के तो भी देख सकते हैं आप इस तरह से। अगर देखो तो y is equal to five, तो y पे फाइव पे देखो इस तरह से अगर ऐसे बनेगी तो ये कहाँ पर एक्स महवर के मुतवाजी बन रही है ना, ना एक्स महवर की मुतवाजी बन रही है, तो इस बुनियाद हमने लिखा है एक्स महवर। इसी तरह से x is equal to ये थ्री है, एक्स प्लस जीरो मतलब एक्स, तो x is equal to three मतलब वाई महवर के मुतवाजी है ना। और यहाँ पर भी देखो ये एक्स लिखा हुआ है यहाँ पर, मतलब वाई महवर के मुतवाजी।
और ये y is equal to देखो टू माइनस में जाएगा तो मतलब y आ रहा ना, y is equal to five आ जाएगा ये, तो ये x महवर के मुतवाजी। समझ में आ गया? जिस मसावत में जो मुतगय्यर इस्तेमाल किया है तो उसका उलट रहेगा। Y is equal to है मतलब x महवर, x is equal to है मतलब y महवर। ये शॉर्ट तरीका है याद रखने का, है ना, इजी है। आगे बढ़ते हैं, कुछ ज्यादा ही एक्टिविटी दे के रखिए ये, है ना। जेल के मसावतों का तरसीम बनाइए, x बराबर तीन और y बराबर माइनस पाँच, है ना। आपको क्या करना होगा, x बराबर तीन लेना होगा। तो वह क्या बोला है, x बराबर तीन, तो x बराबर तीन मतलब y महवर के मुतवाजी, है ना, x बराबर तीन, तो ये देखो ये लाइन बन गई, है ना, यही बोला ना हमको, x बराबर तीन ये मसावत बनाना है और y is equal to minus पाँच लेना है। तो y is equal to minus पाँच मतलब यहाँ से गुजारेंगे, यहाँ से y is equal to minus पाँच यानी यहाँ से देखो ये माइनस पाँच यहाँ पर आएगा इधर पे, तो ऐसे हम बना देंगे, है ना। आप स्केल से बनाइए एकदम अच्छे से, है ना। तो इस तरह से आपको बनाना है तरसीमी कागज़ पर, है ना। हिदायत भी देखो लिखी हुई है कि तरसीमी कागज़ पर एक्स और वाई महवर लीजिए, मसावत एक्स बराबर तीन दी हुई है इसलिए वाई महवर के दाएं जानिब तीन इकाई फासले पर। मैंने आपको प्रैक्टिकली यहाँ पर देखो मराहिल लिखे हुए, तो ये मराहिल के बजाय मैंने आपको डायरेक्ट बता दिया, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर तीन अब आपको करना है। क्या बोला गया कि वाई महवर के मुतवाजी वाई महवर से छह इकाई फासले पर कितने खतूत खींचे जा सकते हैं, इस इनकी मसावात लिखिए। तो बच्चों सवाल नंबर तीसरे का जो पहला है वाई महवर के मुतवाजी, तो वाई महवर के मुतवाजी यहाँ से भी हो सकता है छह इकाई फासले पर और यहाँ से भी हो सकता है छह इकाई फासले पर। तो भाई दो खतूत खींचे जा सकते हैं इस तरह से। देखो एक खतूत यहाँ पर और एक खत जो है यहाँ पर, छह इकाई फासले पर बोला ना, तो हमको ये नहीं बोला है कि भाई दाएं जानिब या बाएं जानिब, तो हमने दोनों तरफ इस तरह से बना दिया। तो देखो इस तरह से ये खत बनेंगे, ऐसे बनेंगे खत, स्केल से बड़े अच्छे अंदाज में बनाइए अदद मुअद्ददी निज़ाम पर। तो दो खतूत जो है इस तरह से खींचे जा सकते हैं छह इकाई फासले पर वाई महवर के मुतवाजी, है ना। दो खतूत, एक ये तरफ और एक ये तरफ, यानी बाएं जानिब और दाएं जानिब। तो यहाँ से पॉइंट नंबर एक भी जो हो गया। अब सवाल नंबर दो, जेल की मसावातों की तरसीम खींचिए, x बराबर पाँच, वाई बराबर चार, x बराबर माइनस तीन, वाई बराबर माइनस दो। तो एक एक करके ले लेंगे हम ये। देखिए बच्चों यहाँ पर हमें जो है जिस मसावातों की हमें तरसीम खींचना है ये हमने यहाँ पर लिख लिया है। तो x बराबर पाँच, तो x बराबर पाँच मतलब देखो इस तरह से बनाएंगे, x बराबर पाँच, स्केल से आप बड़े अच्छे अंदाज में बनाइए, है ना। और y बराबर चार, तो y बराबर चार ये मतलब यहाँ से गुजरेगा इस तरह से ऐसे, है ना। ये लाइन L हो गई मान लीजिए, है ना, और ये लाइन M हो गई, है ना। और x बराबर माइनस तीन, तो x बराबर माइनस तीन मतलब यहाँ से, इस तरह से ऐसे, है ना। मेरी जो लाइन है थोड़ी सी अब क्योंकि मैं हाथ से बना रहा हूँ इसके थोड़ा टेढ़ा हो सकता है, आप जो है स्केल से बहुत अच्छे अंदाज में बना सकते हैं। Y बराबर माइनस दो, अब y बराबर माइनस दो मतलब इधर, तो देखो इस तरह से ये ऐसे बनेगी मसावत, है ना। आप इसको लाइन P दे देना, इसको Q दे देना, है ना, कुछ भी आप बता सकते हैं। तो इस तरह से जो है ये तमाम जो है मसावतों की जो तरसीम इस तरह से बनेगी। तो यहाँ पर जो है हमारा सवाल नंबर दो भी जो है कंप्लीट हो जाता है। बहुत आसान टॉपिक है ये मुहद्ददी इल्म हंदसा। इसके ऊपर जितने भी सवाल होते हैं बहुत ही ईजीली हल हो जाते हैं और एक ही मुहद्ददी निज़ाम पर हम सब बना सकते हैं। तो उम्मीद है यहाँ पर इकतालीसवें दिन की जो एक्टिविटी है ये आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आई है। और वीडियो देखने के बाद जो है मेहरबानी करके इस वीडियो को लाइक कर दिया करें और मज़ीद तुलबा में शेयर करें और ऐसे ही जो है वीडियो देखते रहने के लिए चैनल पर बने रहें। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। शुक्रिया।